आज जो तिहाड़ के भीतर जो चल रहा था उसकी इंक्वायरी कमेटी की जो रिपोर्ट आई है उससे एक बात की पुष्टि हो जाती है कि तिहाड़ के अंदर इनसाइड तिहाड़ there was AAP and Satyendar Jain का दरबार, और वो आम आदमी पार्टी का बन चुका है शिष्टाचार कि ऐसे ही करो संरक्षण और भ्रष्टाचार। सवाल ये पैदा होता है कि आम आदमी पार्टी की सरकार के तहत तिहाड़ जेल जो है वो सजा की नहीं बल्कि मालिश और मजा की जगह बन चुकी थी। इस इंक्वायरी रिपोर्ट में साफ-साफ नजर आता है कि एक नहीं बल्कि दो-दो चाइल्ड रेपिस्ट से मालिश करवाई गई, हेड मसाज और चंपी करवाया गया, स्पेशल सर्विसेज ली गई और उनका कोई अनुभव नहीं था फिजियोथेरेपी में, क्योंकि अरविंद केजरीवाल और मनीष सिसोदिया ने बताया कि सत्येंद्र जैन को तो फिजियोथेरेपी मिल रही थी, मतलब एक चाइल्ड रेपिस्ट को फिजियोथेरेपिस्ट बताया गया। इसके अलावा यह भी सामने आया है कि किस प्रकार से सत्येंद्र जैन को बेनामी फूड कार्ड मिले जिससे कि वो नवाबी पकवान खा सके जेल के भीतर। कोर्ट में बता रहे थे 28 किलो घट गया है, परंतु किस प्रकार से अलग-अलग जेल कार्ड बेनामी इस्तेमाल करके सत्येंद्र जैन को पकवान दिए जा रहे थे, ये भी सामने आया। जो लोग special services, room service Satyendra Jain को दे रहे थे, उनका बयान भी सामने आया है कि उनके ऊपर दबाव डाला गया, उन पर जेल प्रशासन ने थ्रेटनिंग की और उन्हें मजबूर किया कि वो ये सेवाएं उनको दे। हमने ये भी देखा है कि जेल प्रशासन के वरिष्ठ अधिकारी किस प्रकार से सत्येंद्र जैन के दरबार में बैठा रह, बैठे रहते थे और उनकी सारी सेवाएं उनको देते थे। सत्येंद्र जैन का परिवार भी बिना परमिशन लिए सत्येंद्र जैन से मिल सकता था, बार-बार मिल सकता था और रिस्ट्रिक्टेड एरियाज में भी जा सकता था। और सत्येंद्र जैन खुद कई सारे को अक्यूज से उन्हीं के केस में मिल रहे थे। एक तरफ तो वो कह रहे थे कि मेरी याददाश्त चली गई है, परंतु दूसरी तरफ वो को अक्यूज से भी मिल रहे थे। अब इस इंक्वायरी रिपोर्ट के सामने आने के बाद क्या अरविंद केजरीवाल अब भी विक्टिमहुड कार्ड खेलेंगे? क्या अब भी वो कट्टर ईमानदार कहेंगे सत्येंद्र जैन को, या उनका इस्तीफा लेंगे और ये बताएंगे कि सत्येंद्र जैन को मंत्री क्यों बनाए रखा था जबकि 5 महीने से उसे बेल नहीं मिल रही थी, और क्या वसूली और वीवीआईपी मालिश के लिए ही उनको मंत्री बनाए रखा था, वो भी एक चाइल्ड रेपिस्ट के द्वारा? क्या सार्वजनिक रूप से अरविंद केजरीवाल इसलिए, इसके लिए माफी मांगेंगे और सत्येंद्र जैन को इस जेल से बाहर ट्रांसफर करने के लिए क्या वो राजी होंगे?